प्रेस दे बेल आइकन फर अल्ड अपडेट्स अकांशा रंजन के साथ बैलकनी से होटल रूम के बाहर का नजारा देख रही है और इस मोमेंट को रनबीर ने कैमरे में कैद कर लिया आल्या ने फोटो शेयर करते वे लिखा दव्यू अन हर टू फोटो क्रेडिट आर के फोटो क्रेडिट आर के यानि की रनबीर कपूर आज भले ही आल्या और रनबीर ने अपने अफेर होने को लेकर कोई कनफरमेशन नहीं दी है लेकिन कई मौकों पर दोनों ने एक दूसरे के लिए अपने फीलिंग्स इजार की है आल्या के पापा महेशबट ने रनबीर और आल्या के अफेर होने की बातों को ना डिनाई क यह उनकी लाइफ है। मैं दोनों का सम्मान करता हूँ कि उन्होंने दुनिया से उस वक्त बात की जब उन्होंने चाहा। It's their life, their space and I respect and admire them for choosing to talk to the world when and if they want to do. महेश भठास टोल तो हिंदोस्तान टाइम्स। वही रनबीर कपूर के पापा, रिशी कपूर ने भी उनके बेटे और आलिया के एफेर को लेकर अपना रियाक्शन दिया। साथ ही उन्होंने बताया कि वो जल से जल रनबीर को सेटल होते देखना चाहते है। जो है वो है, सब को पता है, मुझे कुछ कहने की जरुवत नहीं है। रनबीर के लिए ये शादी करने का सबसे बढ़िया समय है। मैं 27 साल में सेटल हो गया था, रनबीर 35 साल का हो गया है, इसलिए उसे शादी के बारे में सोचना चाहिए। वे अपने पसंद की किसी भी लड़की से शादी कर सकता है, हमें उसकी पसंद से कोई दिक्कत नहीं है। मैं अपने जाने से पहले नाती पोतों के साथ खेलना चाहता हूँ। रनबीर हो या दूसरा कोई आक्टर, वे अपने काम पर ज्यादा फोकस है। वे जिन लड़कियों से मिलते हैं, वे अक्टरिस होती है। वे ज्यादा लोगों से मिलते जुलते नहीं है। ये फिल्मों में काम करने वालों का फिल्प साइड है। इस हाई टाम ही गट मैरेट, I settled down when I was 27, रनबीर is 35, so he should think about marriage. He can marry anyone of his choice, we don't have any objection to it. I want to spend time with my grandchildren before I am gone. Be it रनबीर और his contemporaries, actors have blinkers on and are focused on their work. The only women they meet are the actresses, they don't socialize as much, that is the flip side of life in the movies. Rishi Kapoor से ये भी पूछा गया कि क्या वो अपने बेटे से शादी के बारे में बात करते है। इस पर उन्होंने कहा, मैं इस बारे में ज़्यादा बात नहीं करता हूँ, लेकिन मेरी पत्नी उसे बोलती रहती है। और रनबीर ऐसे सवालों से दूर भागता है, जब भी रनबीर शादी के लिए तयार होगा, हमें खुशी होगी। I haven't been vocal about it, but my wife keeps bringing it up with him and he just brushes the question away. साथ साथ वो भी अपने बेटे को घुड़ी चरते देखना चाते है, वो भी जल्द से जल्द। Well, ये सब कब होगा, कैसे होगा, ये बतावाना अभी मुश्किल है, लेकिन फिलहाल आप रनबीर के खीचे आलियापट के इस तस्वीर पर क्या रियक्शन देंगे? पोस्ट करें अपने कमेंट्स